हाँ भाई, कहाँ से हैं? पहले अपना नाम बताइए।
Praveen Kumar sir.
Praveen Kumar, कहाँ से?
Haryana Kaithal sir.
अच्छा अच्छा, बताइए क्या पूछना चाहते हैं?
सर सीलिंग फैन की किट मंगवाई थी मैंने कलकत्ता से।
सीलिंग फैन की किट मंगाई थी बीएलडीसी की?
नहीं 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 ये जो अपना ये एसी पंखा था इसकी सर।
अच्छा, ये कलकत्ता से क्यों मंगाए? आप हरियाणा में हैं तो फरीदाबाद दिल्ली नज़दीक है आपके लिए। कलकत्ता
बस सर वो ऑनलाइन मंगवा ली ऑनलाइन मंगवाई थी वैसे यूट्यूब से नंबर देख के।
तो कलकत्ता भी तो वहीं से मंगाता है ना, दिल्ली फरीदाबाद से। तो आप
सर पता क्या है किट तो मैंने बना ली है वो वाइंडिंग अपने आप की है वो मैंने।
हाँ,
सर स्पीड नहीं बन रही और नब्बे वाट लेता है पंखा।
अब हम क्या कहें, देखिए ये जो लोग किट बना के बेचता है ना, पेंट करके बॉडी साफ्ट लगा हुआ है, स्टाम्पिंग यही मंगाए ना, ब्लेड पेंट किया हुआ,
हाँ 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 सर यही मंगाया है।
ये सबसे बेकार काम है, इसमें कभी मत पड़िएगा। इसका सबसे बड़ा कारण है कि वो जो स्टाम्पिंग है ना, वो पहले से कटा हुआ है, रोटर भी पहले से कटा हुआ है, और ये लोग जो काटता है ना रोटर को, तो ये लोग गैपिंग को ज़्यादा लेके चलता है।
हाँ सर। हाँ। हाँ।
ये लोग को मालूम है कि ट्रांसपोर्ट के उठा पटक में साफ्ट थोड़ा भी टेढ़ा होना ही होना है, तो ये क्या करता है कि गैपिंग को आधा एम एम के जगह एक एम एम लेके चलता है।
हाँ हाँ।
तो स्टाम्पिंग के गैपिंग को जितना बढ़ा के चलेगा तो पंखा तो चलेगा, वाटेज ज़्यादा खाएगा, आरपीएम कम आएगा। आप लाख बढ़िया वाइंडिंग कर लीजिए, इस चक्कर में ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाला ट्रिक है। यूट्यूब में वीडियो बनाओ, लोगों को फंसाओ,
मेरा।
बात समझे?
तो सर मतलब सर कैसे करना चाहिए सर मेरे फैन बनाना है मेरे को कैसे कराना चाहिए
आ, आप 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 चुपचाप से पंख, पंखा उद्योग किताब लिए कि नहीं लिए?
सर पहुंची नहीं वो लगा आपने इकतीस तारीख को बुक करवाई थी आपने अभी तक नहीं आई।
इकतीस तारीख की किताब अभी तक नहीं आई, तो ट्रैकिंग नंबर आप हमसे लिए?
हाँ सर लिया ट्रैकिंग नंबर आपसे।
तो देख कहाँ पे किताब आपकी पड़ी हुई है अभी?
सर ये मैंने अभी तक ट्रैक नहीं की डाक खाना में आएगी कहाँ पर आएगी सर ये?
डाक खाना में आएगी। आप हमको व्हाट्सएप पे एक बार मैसेज कीजिएगा, हम आज से कल तक एक बार ट्रैक करके देख लेंगे क्या पोजीशन है। किताब पहुंच गई होगी, या तो कोई दूसरा ले लिया होगा या डाक खाना में पड़ी होगी, दो ही बात हो सकती है।
ठीक ठीक है जी।
ठीक है, और डायरेक्ट आप जाइए, दिल्ली हरियाणा का पूरा पता मिल जाएगा, आप वहाँ से कच्चा माल लीजिए।
हाँ जी।
और ये कटा हुआ के चक्कर में मत रहिए, ये कटा हुआ जो चीज़ है ना, ये ले दे के नुकसानदायक है। ठीक है, और कोई प्रश्न है?
दिल्ली कहाँ से ले सर दिल्ली कहाँ से मिलेगा ये?
सर सबका नंबर तो हम दे ही दिए हैं, जितना रॉ मटेरियल वाला है वो तो आपके मोबाइल में आया हुआ है पहले से।
तो एक बार आपको दिल्ली और फरीदाबाद का चक्कर काटना पड़ेगा। और नहीं कुछ समझ में आए तो बवाना चले जाइएगा, वहाँ से फ़िलहाल ले लीजिएगा। कम क्वांटिटी हो तो बवाना चल जाइएगा। जब ज़्यादा क्वांटिटी
सर भवाना वाले भवाना बात कर दी सर मैंने पहले।
हाँ बात नहीं करना है।
भवाना वाले बोल रहे हैं भवाना वाले ये बोल रहे हैं कि कंप्लीट किट दे देंगे आपको तैयारी हुई।
वही कंप्लीट के चक्कर में ना पड़ते हैं। देखिए, यहाँ पे सीलिंग फ़ैन में कोई शॉर्टकट नहीं है जिसकी तलाश में हम लोग लगे हुए हैं। हमको स्टाम्पिंग अपने यहाँ काटना है या पेंटिंग अपने यहाँ करना है, और नहीं तो वो काम नहीं करके खाली कॉयल बनाना है। ये जो चाहते हैं कि हम किट मंगा लें और किट मंगा के पंखा तैयार करके बेच दें, ना बनेगा।
ठीक है जी।
कट, ये देखिए दो काम आपको अपने यहाँ करना है, रोटर की कटिंग, स्टाम्पिंग की ग्राइंडिंग और बडी या ब्लेड डाउन रॉड की पेंटिंग।
ठीक है जी।
इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, ठीक है।
सर ब्लेड ब्लेड की बैलेंसिंग कितनी होनी चाहिए सर ब्लेड की बैलेंसिंग?
ब्लेड की बैलेंसिंग सात दस की होती है, उसका बैलेंसिंग मीटर आता है, अमेज़न पे खोजिएगा दो हज़ार के रेंज में मिल जाएगा। और नहीं कुछ समझ में आए तो ब्लेड की बैलेंसिंग करने का सबसे सीधा रास्ता बता रहे हैं कि कोई भी ब्रांडेड कंपनी का 48 इंच के ब्लेड को दराज होता है या कोई चीज़ या भाइस होता है ना, तो भाइस को ऐसे खड़ा कर दीजिए, आप ब्लेड को चाप दीजिए, और उसके बाद जो बैलेंसिंग मीटर आता है उसको दो जगह, एक पीछे एक आगे रख के देखिए कि वो कितना पे बैलेंस किया हुआ है, और उतने पे आप अपना ब्लेड को बैलेंस कीजिए।
हाँ। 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 हाँ।
अभी उस देखिए आप जिस सोच में जा रहे हैं ना, आप पंखा बनाने की तरफ आपका दिमाग चल रहा है, लेकिन ये छोटा प्रोजेक्ट नहीं है।
हाँ। हाँ।
आप पहले हम आप आपका बजट कितना है पहले ये बताइए, कितनी पूंजी आप लगा,
बजट तो सर लगा लें लगभग पंद्रह से बीस लाख रुपए।
तब आपको मशीन सब लगाना पड़ेगा। और पंद्रह बीस लगाने से कहानी खाली मशीन तक ही चलेगा, उसके बाद
मशीन सर सीएनसी तो सीएनसी मशीन तो लगा ली सर मैंने वाइंडिंग वाली तो।
किसकी लगाए,
ये फरीदाबाद से ली सर जेवीजी इंजीनियर से।
यही ना आप लोग कहाँ कहाँ भटक जाते हैं पता नहीं। कोई बात नहीं, जो लगा लिए लगा लिए, आगे जो मशीन जो किताब में नंबर दिया गया है, जिसे ग्राइंडर लेना है तो किसका लेना है, हर एक चीज़ का, वो सभी सही लोग हैं। इन लोग का सामान लेके काम कीजिएगा तो प्रोडक्ट बढ़िया बनेगा। हमको किसी से कोई कमीशन उमीशन ना मिलता है, इसे भय में मत रहिएगा, ठीक है।
ठीक है।
हाँ, तो आप जब आपका प्रोजेक्ट है तो ढंग से पेंटिंग यूनिट अपने यहाँ लगाइए, ग्राइंडिंग मशीन, फिलहाल दो लेथ मशीन, एक से नहीं होगा, एक चार फुट और एक छः फुट का लेथ मशीन लगाना पड़ेगा। पूरा किताब पढ़िएगा ना, छः फुट से फाइनल होगा, तीन छुरी एक साथ चलेगा।
ये छह फुट पे क्या काम छह फुट पे क्या काम होगा सर?
चार फुट में तो एक छुरी चलेगा, रफ कटिंग होगा, लेकिन फाइनल में तीन छुरी एक साथ जाता है तो उसके लिए हेवी मशीन चाहिए, नहीं तो वाइब्रेट करेगा।
हाँ।
हेवी हेड वाला छः फुट का बेड साइज होता है। देखिए छः फुट का मशीन भारी मशीन होता है, तो लेथ मशीन जितना भारी हो उतना अच्छा होता है, क्योंकि एकदम जीरो बटा जीरो का वाइब्रेशन नहीं आना चाहिए वहाँ पे। आई हल्की मशीन हल्का काम के लिए, जैसे एक छुरी का काम है तो कर लिए, लेकिन जब तीन छुरी एक साथ चलाना है फाइनल कटिंग में, अंदर बाहर और हाइट काटता है तीनों एक साथ, तो उसके लिए हेवी मशीन चाहिए। छः फुट का
तो इसकी नॉलेज पंखा उद्योग की बुक में है सर सभी?
सब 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 किताब आने दीजिए, किताब आने दीजिए। आप ट्रैकिंग नंबर के लिए मिल ही गया है, आप एक बार हमको भी मैसेज कीजिए, हम भी चेक करेंगे, ठीक है? ओ नमस्कार।
ठीक है सर। थैंक यू सर जी।
हाँ थैंक यू।